Hello student, welcome to our YouTube channel commerce proficiency. आज की क्लास में हम कंसेप्ट कवर करेंगे isoquant curve return to factor की हेल्प से कवर करेंगे। इस लास्ट क्लास में हमने कवर किया था isoquant curve return to scale की हेल्प से। अगर अभी तक लास्ट क्लासेस आपने नहीं देखी, देखिए ताकि आपकी स्टडी में कंसिस्टेंसी बनी रहे। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल commerce proficiency को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन के पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखें और आपकी स्टडी बूस्टअप हो। तो यहाँ पे इसका ओवरव्यू समझते हैं पहले return to factor का मतलब क्या होता है। Return to factor क्या होता है बच्चों, इसका ओवरव्यू समझते हैं कि जो रिटर्न टू ए factor होता है, ये कंसेप्ट जो लागू होता है ये लागू होता है शॉर्ट रन के अंदर। शॉर्ट रन के अंदर ये एप्लीकेबल होता है। शॉर्ट रन में बहुत कम टाइम होता है जिसमें हम फिक्स्ड factor को चेंज नहीं कर सकते। हम जानते हैं कि जब एक प्रोड्यूसर गुड्स और सर्विसेज को प्रोड्यूस करता है, यानी कि जब प्रोडक्शन किया जाता है गुड्स और सर्विसेज का, तो उसमें दो तरीके के factor को यूज़ किया जाता है। एक तो होते हैं फिक्स्ड factor और दूसरे यूज़ किए जाते हैं वेरिएबल factor. फिक्स्ड factor और वेरिएबल factor दोनों का ही यूज़ करके प्रोड्यूसर क्या करता है, factor का यूज़ करके प्रोडक्शन करता है गुड्स और सर्विसेज को। यहाँ पे फिक्स factor में कौन कौन से आता है, फिक्स factor के अंदर आते हैं जैसे लैंड हो गई है, जैसे हमारे पास लैंड हो गई, कैपिटल हो गई है, मशीनरी हो गई है। तो इस तरीके से हम ले लेते हैं कि फिक्स factor है, लैंड होगी, कैपिटल हो गई है, ऐसी अगर मशीनरी वगैरह भी इसमें आ जाते हैं क्योंकि इसको फिक्स्ड factor को क्या करते हैं, चेंज करने के लिए टाइम चाहिए होता है। वेरिएबल factor वो होता है जिसमें चेंज ईजिली हो जाते हैं, जैसे example के लिए लेबर हो गई है, आसानी से हम चेंज कर सकते हैं लेबर को, अगर प्रोडक्शन ज़्यादा करना तो लेबर को बढ़ा देंगे। ऐसी रॉ मटेरियल हो गया, रॉ मटेरियल को भी हम बढ़ा सकते हैं, कम कर सकते हैं अकॉर्डिंग टू प्रोडक्शन लेवल की। हमने अगर बढ़ाना है प्रोडक्शन को तो लेबर और रॉ मटेरियल बढ़ा दो, अगर प्रोडक्शन कम करना है तो लेबर और रॉ मटेरियल को कम कर दो। तो यहाँ पे शॉर्ट रन के अंदर केस क्या होता है बच्चों के, जो फिक्स factor होते हैं इनको शॉर्ट रन के अंदर चेंज करना क्या होता है, मुश्किल होता है। एकदम से हम लैंड को नहीं खरीद सकते, एकदम से हम कैपिटल इंक्रीज नहीं कर सकते, एकदम से हम मशीनरी या नए प्लांट है जो इंस्टॉल नहीं कर सकते। इनको इंस्टॉल करने के लिए टाइम चाहिए होता है जो लॉन्ग टर्म के अंदर पॉसिबल होता है। तो शॉर्ट टर्म में ये क्या रहते हैं, ये कांस्टेंट रहते हैं, इसके अंदर हम कोई भी चेंज है जो नहीं कर सकते। तो हमारे पास फिक्स factor कौन से रहते हैं, तो अगर हमें आउटपुट को बढ़ाना होता है, एक प्रोड्यूसर क्या करता है, अगर आउटपुट को बढ़ाना चाहता है या कम करना चाहता है तो किसकी हेल्प लेगा, वो वेरिएबल factor की हेल्प लेगा। अगर आउटपुट बढ़ाना है तो वेरिएबल factor को बढ़ा देगा, अगर आउटपुट कम करना है तो वेरिएबल factor को कम कर देगा। तो इस तरीके से फिर यहाँ पे जो केस लागू होता है वो होते हैं increasing return to factor case हो सकता है। फर्स्ट केस हो सकता है increasing return to factor, दूसरा हो सकता है diminishing return to factor, diminishing return to factor, और तीसरा होता है कांस्टेंट return to factor. तो यहाँ पे तीन तरीके की सिचुएशन है जो अराइज हो जाती है। Increasing return to factor कहता है कि जिस प्रपोर्शन में वेरिएबल factor को बढ़ाया जाएगा उससे ज़्यादा प्रपोर्शन में अगर आउटपुट बढ़ गया तो increasing return to factor हो गया। डिमिनिशिंग return to factor कहता है कि जिस प्रपोर्शन में factor इनपुट यानी कि वेरिएबल factor को बढ़ाया जाएगा उससे कम प्रपोर्शन में अगर आउटपुट बढ़ा तो उसको क्या बोलेंगे, डिमिनिशिंग return to factor.
Constant return to factor कहता है कि जिस प्रपोर्शन में हमने factor इनपुट यानी कि वेरिएबल factor को बढ़ाया उतना ही सेम प्रपोर्शन में अगर आउटपुट बढ़ जाता है तो उसको क्या बोलते हैं, कांस्टेंट return to factor जो बोलते हैं। तो इसको बुकिश एक्सप्लेनेशन क्या कहते हैं, इसको कवर करते हैं अब हम। Isoquant curve and return to factor कहता है, कहता है कि return to factor study the behaviour of output in response to changing application of one factor of production, other factors remaining constant. कहते हैं कि यहाँ पे return to factor के अंदर पढ़ा था हमने कि आउटपुट में कैसे चेंज आता है, जब चेंज किया जाता है factor ऑफ प्रोडक्शन, सिर्फ एक factor प्रोडक्शन यानी कि वन factor प्रोडक्शन के अंदर चेंज किया जाता है, बाकी सारे क्या रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं। As in case of return to scale, जबकि रिटर्न टू स्केल में क्या था, उसके अपोजिट था। Factor में तो सिर्फ एक factor को हम, अ, चेंज कर सकते हैं, बाकी फिक्स्ड factor को कांस्टेंट रहते हैं, चेंज नहीं कर पाते। लेकिन रिटर्न टू स्केल में सभी factor क्या होते हैं, वेरिएबल रहते हैं। तो कहते हैं रिटर्न टू स्केल के केस में क्या था, देर आर थ्री, तो यहाँ पे कहते हैं तीन डिफरेंट एस्पेक्ट्स होते हैं of return to a factor. जैसे हमने रिटर्न टू स्केल में पढ़ा था तीन एस्पेक्ट, वैसे हमने return to factor के अंदर कवर करने हैं। इंक्रीजिंग रिटर्न, कांस्टेंट रिटर्न और डिमिनिशिंग रिटर्न है, तीन ही कंसेप्ट हमने रिटर्न टू स्केल के अंदर पढ़े थे, यही तीन कंसेप्ट हम किसके अंदर कवर करेंगे, return to factor के अंदर। The return to a factor can explain using the isoquant technique. तो यहाँ पे हमने जो return to factor concept समझना है किसकी हेल्प से समझेंगे, isoquant curve की हेल्प से समझेंगे। तो यहाँ पे अज्यूम कर लेते हैं कि जो कैपिटल फिक्स्ड इनपुट है और जो लेबर है वेरिएबल इनपुट है। फिक्स factor को हम चेंज नहीं कर पाते हैं, ये कांस्टेंट रहता है। तो यहाँ पे वेरिएबल factor यानी कि लेबर को चेंज कर लेंगे, जिसकी हेल्प से आउटपुट बढ़ेगा या फिर कम होगा, जो भी रिक्वायरमेंट होती है उसके हिसाब से हम देखते हैं इंक्रीजिंग है या फिर कांस्टेंट है या फिर डिमिनिशिंग return to factor लागू होते हैं। तो ये डिफरेंट जो return to factor को एक्सप्लेन करते हैं हम। सबसे पहले आता है increasing return to factor. Increasing return to factor कहते हैं कि जिस प्रपोर्शन में उन्होंने factor इनपुट यानी वेरिएबल factor को बढ़ाया उससे ज़्यादा प्रपोर्शन में अगर आउटपुट बढ़ जाता है उसको क्या बोलते हैं, इंक्रीजिंग return to factor बोलते हैं। Increasing return to factor occurs when addition application the variable factor यानी कि लेबर को जब हमने बढ़ाया है, increase total output at increasing rate. तो यहाँ पे जो आउटपुट बढ़ा उसमें क्या है, इंक्रीजिंग रेट से बढ़ रहा है। तो इसको example की हेल्प से अब हम समझते हैं। Example में हम ले लेते हैं, एक तरफ ले लेते हैं कैपिटल जो कि फिक्स्ड factor को डिनोट करता है, वेरिएबल factor में ले लेते हैं हम लेबर को, और नेक्स्ट हम ले लेते हैं आउटपुट कितना जो प्रोड्यूस किया गया है फैक्टर्स को यूज़ करके। कैपिटल फिक्स्ड factor इस कारण से इसको हम क्या करते हैं, कांस्टेंट रखते हैं। लेबर के यूनिट्स को बढ़ाएंगे आउटपुट बढ़ाने के लिए, तो यहाँ पे लेबर मान लो टेन लगाई है तो आउटपुट हो गया हंड्रेड यूनिट से। तो हमें नेक्स्ट लेबर को बढ़ा दिया, टेन से बढ़ा करके मान लो थर्टी कर दिया, तो हमारे पास आउटपुट बढ़ के कितना हो गया, टू हंड्रेड से हो गया। ऐसे थर्टी से बढ़ा करके हमने लेबर को कर दिया फोर्टी से, तो हमारे पास आउटपुट बढ़ के थ्री हंड्रेड हो गया। ऐसे नेक्स्ट हमने लेबर को बढ़ा दिया फोर्टी से बढ़ा करके फोर्टी फाइव कर दिया, तो हमारे पास है जो आउटपुट का लेवल वो फोर हंड्रेड हो चुका है। यानी कि जिस प्रपोर्शन में हमने अपनी लेबर को बढ़ाया उससे ज़्यादा क्या हो रहा है, आउटपुट के अंदर चेंज हो रहा है, इसको बोलते हैं increasing return to factor. अब इसको बेस्ट तरीके से समझने के लिए हम इसका डायग्राम ड्रॉ करते हैं ताकि आपको डिफरेंस पर समझे कि समझा जाए कि कैसे हम इसको इंक्रीजिंग return to factor जो कहने हैं।
ड्रॉ करते हैं। सबसे पहले ओ वाई एक्सिस ले लेते हैं, यहाँ पे हम ले लेते हैं ओ वाई एक्सिस को, ऐसे ही ओ एक्स एक्सिस को ले लेते हैं, एक्स एक्सिस को लेके चलते हैं। तो यहाँ पे हमने ड्रॉ कर लेने हैं ओ एक्स एक्सिस की लाइन, मार्क करते हैं दस, बीस, तीस, चालीस और यहाँ पे ये पचास तक। तो ये हमारे पास है O X axis, O X axis ये हमारे पास दस, बीस, तीस, चालीस और पचास तक हमने डाटा ले लिया। यहाँ पे हम दिखाते हैं वेरिएबल factor यानी कि लेबर को जो लेके चलते हैं, और यहाँ पे ओ वाई एक्सिस पे हम ले लेते हैं फिक्स factor यानी कि कैपिटल को लेके चलते हैं। तो मान लेते हैं कि यहाँ पे हमारे पास फिक्स factor जो कैपिटल एक ले लेते हैं। जैसे हमने कॉम्बिनेशन यूज़ किया वैसे इसको ड्रॉ करते हैं। एक कैपिटल के ऊपर दस लेबर, फिर एक कैपिटल के ऊपर तीस लेबर, एक कैपिटल के ऊपर चालीस लेबर, एक कैपिटल के ऊपर पैंतालीस लेबर। तो ये चारों के चारों कॉम्बिनेशन हम ड्रॉ करते हैं अब डायग्राम की हेल्प से। तो हमने देखा एक लेबर और हमारे पास एक कैपिटल क्योंकि कैपिटल कांस्टेंट है दस लेबर, यानी कि फर्स्ट कॉम्बिनेशन बनता है हमारे यहाँ पे। तो हमारे ये फर्स्ट कॉम्बिनेशन बनता है जहाँ पे हमने दस तो लेबर का यूज़ किया गया है और सिर्फ हमें हमारे पास है जो कैपिटल फिक्स्ड है सिर्फ एक ही हमारे पास क्या है कैपिटल है। तो इस तरीके से हमारे पास फर्स्ट कॉम्बिनेशन आ गया जहाँ पे हमने देखा कि हमारे पास आउटपुट है जो हंड्रेड यूनिट का। तो यहाँ पे हमने ड्रॉ कर देना है पहला isoquant curve जहाँ पे हंड्रेड यूनिट ऑफ आउटपुट का जो शो करता है। नेक्स्ट हमने लेबर को बढ़ा के थर्टी कर दिया, थर्टी यानी कि यहाँ पे हमारे पास पॉइंट आ जाता है एक कैपिटल के ऊपर थर्टी लेबर को जब हमने बढ़ाया तो हमारे पास इस तरीके से नेक्स्ट कॉम्बिनेशन जो आ जाएगा। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो आउटपुट है वो कितना है, हंड्रेड यूनिट का है। तो नेक्स्ट जो हम यहाँ पे isoquant curve को ड्रॉ करते हैं तो हमारे पास नेक्स्ट isoquant curve बन जाता है ऐसे जो शो करता है हमारे पास कितनी यूनिट को, टू हंड्रेड यूनिट्स को। नेक्स्ट हमारे पास लेबर को बढ़ा के हमने फोर्टी कर दिया तो हमारे पास फोर्टी लेबर यहाँ पे आ जाएगी। तो यहाँ पे हमने फोर्टी लेबर्स को शो कर दिया है कि हमने कितने से बढ़ा दी लेबर, फोर्टी से। तो हमारे पास फोर्टी जब लेबर को बढ़ाया तो हमारे पास कॉम्बिनेशन यहाँ पे आ जाएगा। तो थर्ड कॉम्बिनेशन से हम isoquant curve को ड्रॉ करते हैं तो हमारे पास ये इस तरीके से isoquant curve बन जाता है जहाँ पे हमने कितनी यूनिट को प्रोड्यूस किया गया है, थर्ड कॉम्बिनेशन के अंदर थ्री हंड्रेड यूनिट का जो प्रोड्यूस किया गया है। फिर लेबर को बढ़ा के हमने फोर्टी फाइव कर दिया तो फोर्टी फाइव या फोर्टी और फिफ्टी के मिड में आएगा ये पॉइंट, तो हमारा ले लेते हैं यहाँ पे आ रहा है ये पॉइंट है जो फोर्टी फाइव का। तो यहाँ पे हमने फोर्टी फाइव लेबर को बढ़ा के कर दिया और यहाँ पे हमारे पास है जो कैपिटल फिक्स रहेगी। तो यहाँ पे कॉम्बिनेशन आया था isoquant curve का। तो जब हम इसको ड्रॉ करें तो हमारे पास इस तरीके से जो लास्ट isoquant curve बताता है हमें कि फोर हंड्रेड यूनिट का जो प्रोडक्शन किया गया है तो हम इसको शो करते हैं।
तो यहाँ पे एक चीज़ देखने वाली ये है बच्चों की हमें कैसे पता चला है कि increasing return to factor जो लागू होता है। तो हमने देखा कि पहले तो हमने लेबर यहाँ से यहाँ तक लेबर कितनी बढ़ाई है, यहाँ से यहाँ तक लेबर जो बढ़ाई है हमने दस से तीस कर दी, यानी कि कितनी लेबर को बढ़ाया है, बीस लेबर को जो बढ़ाया हमने। फिर हमने यहाँ से यहाँ तक हमने देखा कि गैप कम हो चुका है, गैप कम हो चुका है, यानी कि लेबर कितनी बढ़ाई गई है, यहाँ पे जो लेबर बढ़ाई गई है वो तीस से चालीस, यानी कि सिर्फ कितनी लेबर को बढ़ाया गया, दस लेबर को बढ़ाया गया। फिर नेक्स्ट हमने चालीस से पच-, अ, पैंतालीस कर दिया, क्योंकि यहाँ पे मिड में लिया हमने पॉइंट, ये चालीस से पैंतालीस कर दिया हमने लेबर, यानी कि लेबर को सिर्फ कितने से बढ़ाया गया, हमारा लेबर को बढ़ाया गया सिर्फ पाँच से, यानी कि पहले हमने लेबर को बढ़ाया बीस से, फिर दस से, फिर पाँच से बढ़ाया, लेकिन हमारे पास आउटपुट क्या है वो इंक्रीज है, आउटपुट है जो वो कम नहीं हुआ। तो यहाँ पे जिस प्रोपोर्शन में हमने अपने factor इनपुट को बढ़ाया, वेरिएबल factor को बढ़ाया, उससे ज़्यादा चेंज किसमें आ रहा है, हमारे पास आउटपुट में चेंज आ रहा है, तो इसको बोलते हैं हम increasing return to factor. तो इसको सेम बुक एक्सप्लेनेशन में समझते हैं हम कैसे हम इसको समझ सकते हैं, तो इसको बुक की लैंग्वेज में अब देखते हैं। बुकिश एक्सप्लेनेशन कहते हैं कि यहाँ पे हम कैपिटल को कांस्टेंट लेते हैं, तो यहाँ पे हमने कैपिटल को क्या लिया है, कांस्टेंट लिया है, यहाँ से लेकर के यहाँ तक कैपिटल का कांस्टेंट है, यहाँ पे इसको आर पॉइंट नाम से नोट किया गया बुक के अंदर, तो आर तक क्या हमारे पास कांस्टेंट कैपिटल है। फिर कहते हैं कि जैसे हमने line R P, R P denote करते हैं ये पॉइंट को, जहाँ से हमने आर से लेकर के जो अगर मैं इसको बढ़ा देती हूँ यहाँ पे, अगर मैं इसको लेती हूँ लाइन को, इसको ज्वाइंट करती हूँ सभी पॉइंट्स को, तो हमारे पास जो है आर और ये पी, ये बन जाता है आउटपुट पाथ, क्योंकि इसमें हमने क्या दिखाया है, आउटपुट का जो दिखाया है, यहाँ से आर से लेकर के पी तक, क्योंकि मैंने सभी कॉम्बिनेशन को क्या किया यहाँ पे मर्ज किया। तो ये आर पी किस चीज़ को डिनोट करते हैं यहाँ पे, ये बताते हैं आरपी की शो करते हैं लार्जर क्वांटिटी ऑफ लेबर का था, जैसे हमने क्वांटिटी लेबर को बढ़ाया, एम्प्लॉय किया है, एक्सपेंड प्रोडक्शन, जैसे प्रोडक्शन क्या हो चुका है, बढ़ चुका है। तो हमने देखा कि यहाँ प्रोडक्शन सौ, दो सौ, तीन सौ, चार सौ क्या हो रहा है, प्रोडक्शन हमारा बढ़ रहा है जैसे जैसे लेबर की यूनिट को बढ़ाया गया। तो इसको क्या बोलते हैं, आउटपुट पाथ बोलते हैं। तो जो हमारे पास ये पॉइंट बनता है, इन पॉइंट्स को मर्ज करके जो लाइन बनती है इसको क्या बोलते हैं हम, आउटपुट पाथ है जो बोला जाता है। कहते हैं कि यहाँ पे हमने देखा कि जो isoquant curve के ऊपर है हंड्रेड, टू हंड्रेड, थ्री और फोर हंड्रेड यूनिट है जो आउटपुट की बताई गई है। यहाँ पे हमने देखा था कि हंड्रेड यूनिट, टू हंड्रेड और थ्री, फोर हंड्रेड यूनिट से हमने लिया था आउटपुट है जो हमने इनपुट को यूज़ करके, लेबर इनपुट को यूज़ करके, यानी कि वेरिएबल factor को यूज़ करके जो हमने आउटपुट को बढ़ाया था वो सौ, दो सौ, तीन सौ यूनिट से जो हमने किया था। कहते हैं कि जो आउटपुट शो करता है कि जो आउटपुट है इंक्रीज हो रहा है कांस्टेंट रेट से, कांस्टेंट अमाउंट यानी हंड्रेड यूनिट से क्या हमारे पास आउटपुट बढ़ता जा रहा है, क्योंकि hundred, two hundred, three hundred, four hundred तो डिफरेंस क्या सबके बीच में कांस्टेंट है, हंड्रेड का ही है। कि जो ये isoquant है इंटरसेक्ट करते हैं आउटपुट पाथ को R P at a point E F G और एच। तो यहाँ पे ये हमने आउटपुट पाथ लिया था जो हमारा पॉइंट्स को मर्ज करके बना था। इसको अगर मैं नाम देती हूँ, यहाँ पे देते हैं ई, इसको नाम देते हैं एफ और इसको नाम देते हैं जी, और इस इंटरसेक्शन पॉइंट को देते हैं अगर नाम एच। तो हमारे पास हम देख सकते हैं कि जो ये ई एफ जी एच है इसने आर पी पॉइंट को क्या कर चुके हैं, इंटरसेक्ट करते हैं, एक दूसरे को क्या कर रहे हैं, कट कर रहे हैं। यहाँ पे जहाँ पे हमने देखते हैं कि जो गैप है इनके बीच में फिर पहले तो ज़्यादा है, फिर कम है, फिर और क्या हो चुका है, ये कम हो चुका है। तो जो डिस्टेंस है इनके बीच में, जो डिस्टेंस बिटवीन कहते हैं जो डिस्टेंस आ रहा है, जो डिफरेंस इनके बीच में Successive isoquant curve is decreasing, तो कहता है कि धीरे धीरे क्या हो रहा है, डिफरेंस कम हो रहा है, less and less labour is needed for every additional hundred unit of output. यानी कि हमें जैसे जैसे हम देखा सक्सेसिव हमें यूनिट की तरफ बढ़ते जा रहे हैं तो हमने देखा कि लेबर की हमें कम जरूरत पड़ती जा रही है, जबकि आउटपुट क्या हो रहा है फिर भी बढ़ता जा रहा है। हमने देखा कि पहले हमने ट्वेंटी लेबर को लगाया, फिर टेन लेबर को लगाया, फिर फाइव लेबर को लगाया, लेकिन फिर भी आउटपुट क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। तो यहाँ पे गैप ज़्यादा है, फिर कम है, फिर कम है। यानी ऐसा क्या रीज़न रहता है कि जब हम अपने आउटपुट को बढ़ाते जाते हैं और जो factor इनपुट यानी वेरिएबल factor के बढ़ने का जो रेशो होता है वो कम होता जा रहा है। क्यों कम हो रहा है? क्योंकि हम जानते हैं कि जैसे जैसे लेबर बढ़ाई जाती है तो वैसे वैसे डिवीजन ऑफ लेबर पॉसिबल हो जाता है। डिवीजन ऑफ लेबर होने का बेनिफिट क्या होता है कि जब हम लेबर को डिवाइड कर देते हैं उसकी स्किल के हिसाब से, उसके एक्सपीरियंस के हिसाब से, तो वो अपने स्पेशलिस्ट हो जाते हैं अपने काम में, वो एफिशिएंट हो जाते हैं। जहाँ पे वो स्पेशलिस्ट एफिशिएंसी के कारण क्या होता है, प्रोड्यूसर को बेनिफिट होने शुरू हो जाते हैं। यानी कि जहाँ पे हमें एक वर्कर को लगा के दस घंटे में वो एक काम पूरा करता है तो वो एफिशिएंट और वो स्पेशलिस्ट होने के कारण दस घंटे के बजाय वो मान लो पाँच या छः घंटे में काम पूरा करता है, तो जिससे इसका आउटपुट क्या होता है, बढ़ जाता है। तो यहाँ पे मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर बढ़ने के कारण क्या होता है कि हमें, हमें जो आगे आगे सक्सेसिव यूनिट के साथ साथ क्या होती है, लेबर ऑफ यूनिट की कम, यूनिट की लेबर की जरूरत पड़नी शुरू हो जाती है। यानी कि जैसे जैसे हमने सक्सेसिव यूनिट की तरफ गए हैं आउटपुट की, वैसे वैसे हमें कम लेबर की जरूरत होती जा रही है, क्योंकि लेबर क्या हो चुकी है, एफिशिएंट हो चुकी है, बिल्कुल ही अपने काम में स्पेशलिस्ट हो चुके हैं, जिस कारण से हमें कम लेबर की जरूरत पड़ती है सक्सेसिव यूनिट के साथ साथ। तो यहाँ पे कहते हैं कि लेस और लेस लेबर की जरूरत पड़ती है every addition unit of output के साथ। तो मतलब क्या है कि यहाँ पे जो increasing margin product of labour, यानी कि जो मार्जिन प्रोडक्ट ऑफ लेबर क्या रहा है वो इंक्रीज हो रहा है। तो यहाँ पे हम नोटिस कर सकते हैं कि जो डिस्टेंस आ रहा है इनके बीच में जो डिफरेंस है वो क्या हो रहा है, कम हो रहा है। सबसे पहले देखते हैं हम कि जो ये ई एफ है, ई एफ का जो डिफरेंस है वो ग्रेटर है, ई एफ का डिफरेंस ज़्यादा है, किससे डिफरेंस ज़्यादा है, एफ जी से, तो एफ जी से ज़्यादा डिफरेंस है। फिर नेक्स्ट देखा कि एफ जी का डिफरेंस ज़्यादा है, किससे ज़्यादा है, जी एच से, यानी कि यहाँ पे ज़्यादा डिफरेंस है, फिर थोड़ा कम है, फिर कम है। तो यानी सबसे ज़्यादा डिफरेंस ई एफ के बीच में, फिर एफ जी के बीच में, फिर जी एच के बीच में, धीरे धीरे डिफरेंस क्या होता जा रहा है, कम होता जा रहा है। जैसे हमने example लिया, वही हमारे पास बुक में example गिवन है, उसको समझते हैं बेस्ट तरीके से। कहता है कि मान लेते हैं कि हमने हंड्रेड यूनिट इंक्रीज किया आउटपुट में ऑब्टेन करने के लिए employing successive lesser increment of labour. कहते हैं कि हमने जैसे हंड्रेड हंड्रेड का जो बढ़ाया अपने आउटपुट को, हम देखो हंड्रेड हंड्रेड से बढ़ाते जा रहे हैं, हंड्रेड से टू हंड्रेड, हंड्रेड बढ़ गया, फिर हंड्रेड बढ़ गया, फिर हंड्रेड बढ़ गया। तो कहते हैं जैसे जैसे हमने हंड्रेड हंड्रेड से आउटपुट बढ़ाया तो हमें लेबर की क्या करनी पड़ी, कम जरूरत पड़ी। क्या सपोज करो कि हमारे पास ई एफ से यहाँ से लेकर के ई एफ तक कहता है कि मान लेते हैं कि यहाँ पे ट्वेंटी यूनिट ऑफ लेबर को लगाया, तो मैंने कितनी यूनिट लगा दी लेबर की, ट्वेंटी। तो फिर कहते हैं एफ से जी तक के मैंने कितनी यूनिट ऑफ लेबर लगाई है, टेन की लगाई है, यानी कि पहले ट्वेंटी लगाई फिर टेन लगाई, तो लेबर क्या कर दी है, कम कर दी गई है। Then from E to F the additional hundred unit of labour, unit of output is obtain. कहते हैं कि यहाँ से यहाँ तक मेरे को आउटपुट कितना मिला है, हंड्रेड बढ़ गया, हंड्रेड से टू हंड्रेड आउटपुट बढ़ने का मतलब क्या है कि हंड्रेड आउटपुट बढ़ गया, जबकि सिर्फ लेबर मैंने ट्वेंटी को बढ़ाई है। फिर यहाँ पे ऐसे ही जब मैंने नेक्स्ट देखा ई टू एफ के बाद कहता है कि जब ट्वेंटी यूनिट लगाने के बाद लेबर की हंड्रेड आउटपुट बढ़ा तो उसके बाद मैंने एफ से जी तक का पॉइंट देखा तो कहता है कि मान लेते हैं हंड्रेड एडिशन यूनिट के ऊपर मैंने सिर्फ दस लेबर को लगाया है, यहाँ से यहाँ तक मैंने सिर्फ दस लेबर को लगाया, जबकि आउटपुट तो मेरा क्या हुआ हंड्रेड से बढ़ा। यहाँ से यहाँ तक का पॉइंट कहता कि मैंने हंड्रेड से टू हंड्रेड आउटपुट हो गया, आउटपुट तो मेरा हंड्रेड बढ़ा था जबकि लेबर मैंने सिर्फ ट्वेंटी यूनिट लगाई है। एफ से जी की बात करते हैं, कहते हैं अगर एफ से जी की बात की जाए तो सिर्फ मैंने टेन लेबर को बढ़ाया, जबकि आउटपुट तो मेरा टू हंड्रेड से थ्री हंड्रेड यानी कितना बढ़ा है, हंड्रेड से बढ़ा है। यानी कि जैसे जैसे आगे आगे बढ़ते गए हम वैसे वैसे लेबर के बढ़ने की रेट कम होती जा रही है, जबकि आउटपुट क्या होता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। ये कि thus the marginal product of labour increase, तो कहते हैं हम कह सकते हैं कि जो मार्जिनल प्रोडक्ट है लेबर का वो बढ़ता जा रहा है। When output is expanded along the output path R P, तो यहाँ पे जैसे जैसे आउटपुट बढ़ता जा रहा है, मतलब हम देख रहे हैं कि धीरे धीरे करके क्या हो रहा है कि जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर क्या हो रही है वो भी बढ़ती जा रही है, जिस कारण से हमारा जो यहाँ पे इंक्रीजिंग return to factor है जो लागू हो जाता है। I hope बच्चों कि आपको ये पॉइंट क्लियर हो गया होगा। यहाँ पे इंक्रीजिंग return to factor का क्या मतलब होता है कि यहाँ पे जो factor इनपुट यानी कि वेरिएबल factor के बढ़ने के जो रेट है वो कम है किसके कंपेरेटिवली, आउटपुट के कंपेरेटिवली। इस कारण से इसको क्या बोलते हैं, increase return to a factor बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट हमारे पास आता है diminishing return to factor. Diminishing return to factor कहता है कि जब हमने factor इनपुट को बढ़ाया तो factor इनपुट को जिस प्रपोर्शन में बढ़ाया उस प्रपोर्शन से कम प्रपोर्शन में अगर आउटपुट बढ़ता है उसको क्या बोलते हैं, डिमिनिशिंग return to factor, यानी कि रिटर्न क्या मिल रहा है, डिमिनिश मिल रहा है, आउटपुट कम मिल रहा है, जबकि इनपुट क्या किया है, ज़्यादा लगा दिया गया है। तो इसका भी example की हेल्प से अब हम समझते हैं। बुक में मीनिंग समझते हैं इसका कि डिमिनिशिंग return to factor का मीनिंग क्या होता है। कहता है diminishing return to a factor एक ऐसी सिचुएशन होती है जहाँ पे जो increasing application of variable factor, कहता है जैसे मैंने वेरिएबल factor की एप्लीकेशन को बढ़ाया increase total output only at a diminishing rate, जबकि आउटपुट क्या रहा बढ़ तो जरूर है लेकिन आउटपुट के बढ़ने की रेट क्या है, डिमिनिशिंग है। यानी कि जिस रेट से मैंने इनपुट factor वेरिएबल factor को बढ़ाया उससे कम प्रपोर्शन में अगर आउटपुट बढ़ता है उसको क्या बोलते हैं, diminishing rate of return to factor बोलते हैं। तो इसका example समझते हैं अब हम। example लेते हैं, फिक्स्ड factor में ले लेते हैं हम कैपिटल को, वेरिएबल factor में ले लेते हैं हम लेबर को, और इसका कॉम्बिनेशन करके हम प्रोड्यूस करते हैं आउटपुट को। कैपिटल हमारे पास फिक्स्ड है तो हम चार कॉम्बिनेशन लेते हैं। आउटपुट है जो हमारे पास वो बढ़ाएँगे लेबर के बढ़ने के साथ। सबसे सबसे पहले लेते हैं कि दस यूनिट हमने लेबर की लगा दी है, आउटपुट हुआ है हंड्रेड से। लेबर को बढ़ा करके हमने दस से क्या कर दिया, बीस कर दिया, आउटपुट हो गया टू हंड्रेड से। फिर लेबर की यूनिट को बढ़ा के ट्वेंटी से फोर्टी कर दिया, आउटपुट हो गया थ्री हंड्रेड से। फोर्टी यूनिट से बढ़ा करके सेवेंटी कर दिया तो यहाँ पे जो आउटपुट हो चुका है फोर हंड्रेड से हो चुके हैं। यानी कि अब हम देखते हैं कि जो हमारे पास लेबर के बढ़ने का रेट है वो टेन से ट्वेंटी कितने से बढ़ गया, टेन से बढ़ गया पहले, सॉरी ट्वेंटी, ट्वेंटी में से टेन माइनस कर मतलब टेन से बढ़ गया, फिर ट्वेंटी से फोर्टी, ट्वेंटी से बढ़ गया, फोर्टी टू सेवेंटी तो यानी थर्टी से बढ़ गया। यानी कि पहले टेन से फिर ट्वेंटी से फिर थर्टी से जब हमने लेबर को बढ़ाया, यानी कि लेबर के बढ़ने की रेट क्या बढ़ती जा रही है, और जबकि आउटपुट है जो उसमें देखो सिर्फ हंड्रेड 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 का ही जो चेंज आ रहा है। तो यहाँ पे जो वेरिएबल factor के बढ़ने की रेट है वो ज़्यादा है, जबकि आउटपुट के बढ़ने की रेट है जो वो इतनी ज़्यादा नहीं है। तो यहाँ पे जब हमने वेरिएबल factor की एडिशनल यूनिट को बढ़ाया तो उससे उसकी कंपेरेटिवली आउटपुट में जो उतना चेंज नहीं आया, इस कारण से इसको बोलते हैं डिमिनिशिंग return to factor. अब इसका जो बेस्ट एक्सप्लेनेशन करने के लिए हम समझे इसका डायग्राम, जिससे आपको उसका डिफरेंस क्लियर हो जाएगा कि इसको डिमिनिशिंग return to factor ही क्यों बोला गया है। सबसे पहले ड्रॉ करते हैं ओ वाई एक्सिस को, जहाँ पे हम फिक्स्ड factor को लेके चलेंगे। यहाँ पे ले लेते हैं ओ वाई एक्सिस को। ऐसे हम ड्रॉ करते हैं ओ एक्स एक्सिस को, जहाँ पे हम वेरिएबल फैक्टर्स का जो लेके चलेंगे। तो वेरिएबल फैक्टर्स को ड्रॉ करते हैं यहाँ पे ओ एक्स एक्सिस के ऊपर। तो यहाँ पे हम इसको ड्रॉ करेंगे। तो यहाँ पे जो हमें लेबर है वो सेवेंटी तक चाहिए है। मार्क करते हैं हम इसको दस से, बीस से, तीस, चालीस, पचास, साठ और सत्तर। यहाँ पे इसको हमने मार्क कर लिया। ये हमारे पास ओ एक्स एक्सिस है, जहाँ पे हमने वेरिएबल factor यानी कि लेबर का जो लेके चलेंगे। तो यहाँ पे हमने लेबर ले ली है। ऐसे वाई एक्सिस को हम लेते हैं, वाई एक्सिस में हम फिक्स factor को लेके चलते हैं। वाई एक्सिस पे फिक्स factor हमने लिया है कैपिटल, तो यहाँ पे ले लेते हैं कैपिटल को। मान लेते हैं कि फिक्स factor में जो हमारी यहाँ पे कैपिटल है जो हमने ले ली है, इसको नोट करते हैं। एक से कैपिटल क्या ली है, एक लिया है। अब जो फर्स्ट कॉम्बिनेशन हमने बनाया है, एक लेबर, एक दस लेबर एक कैपिटल, तो दस लेबर लेनी है एक कैपिटल। तो यहाँ पे जो फर्स्ट कॉम्बिनेशन बनता है वहाँ पे हमने ले लिया दस तो लेबर ले लेनी है और एक कैपिटल। तो यहाँ पे इस तरीके से हमारे पास है जो फर्स्ट पॉइंट बन जाएगा, जहाँ पे हमने कैपिटल तो कॉन्स्टेंट रहेगी, लेबर की यूनिट ले ली दस। तो यहाँ पे जो आउटपुट है वो हमारे पास है हंड्रेड यूनिट। तो यहाँ पे इसका isoquant curve बनाते हैं। isoquant curves बताता है यहाँ पे, ये isoquant curves बनाना है हंड्रेड यूनिट का। फिर नेक्स्ट हमने लेबर को बढ़ा करके कितना कर दिया, टेन के बाद हमने ट्वेंटी कर दिया। तो लेबर को बढ़ा के ट्वेंटी कर दे तो हमारा यहाँ पे देखते हैं कि ट्वेंटी को इसको मर्ज करते हैं जब हम, तो यहाँ पे हमारे पास ट्वेंटी लेबर आ जाएगी, यहाँ पे हमारे पास कैपिटल है। तो नेक्स्ट कॉम्बिनेशन यहाँ पे बन गया हमारे पास। तो यहाँ पे इसको isoquant curves को ड्रॉ करते हैं। तो ये isoquant curves ड्रॉ करके हमारे पास जो प्रोडक्शन किया है टू हंड्रेड यूनिट का। नेक्स्ट लेबर को बढ़ा के कर दिया गया फोर्टी। नेक्स्ट जो लेबर को बढ़ाया गया वो कितने से बढ़ाया गया, फोर्टी से। तो लेबर को बढ़ा के हम फोर्टी करते हैं, तो फोर्टी बढ़ा करके हमने यहाँ पे दिखा दिया। तो यहाँ पे लेबर आ गई फोर्टी, जबकि कैपिटल क्या रहेगी हमारे पास, कांस्टेंट रहेगी, कैपिटल एक ही लेनी है। तो यहाँ पे हमने इसको ड्रॉ कर दिया कॉम्बिनेशन को।
तो isoquant कर्व बनाते हैं तो यहाँ पे जो isoquant कर्व बना, बनता है वो बनता है कितनी यूनिट का, 300 यूनिट का। तो यहाँ पे isoquant कर्व बना रहा है 300 यूनिट का। नेक्स्ट जो हमने लेनी है 70, तो लेबर हमने बढ़ा के क्या कर दी, 70 बढ़ा दी। तो यहाँ पे हमने बढ़ा करके लेबर को क्या कर दिया, 70 कर दिया। तो यहाँ पे हमने कॉम्बिनेशन ले लिया 70 का, एक कैपिटल है और उसके ऊपर 70 से क्या है हमारे पास, लेबर है। तो यहाँ पे isoquant कर्व को ड्रॉ करते हैं तो हमारे पास इस तरीके से isoquant कर्व बन जाता है, जहाँ पे isoquant कर्व बताता है कि हमने कितनी यूनिट को प्रोड्यूस किया गया, 400 यूनिट को। तब हम यहाँ से एक चीज़ क्लैरिफाई कर सकते हैं कि लेबर के जो बढ़ने की रेट है, पहले सिर्फ इतना लेबर बढ़ाया, फिर लेबर इतना बढ़ा, फिर और भी ज़्यादा बढ़ाना पड़ा लेबर। तो यहाँ पे जो factor इनपुट यानी कि वेरिएबल factor के बढ़ने का जो बढ़ने की जो रेट है वो ज़्यादा है किसके कंपेरेटिवली, आउटपुट के कंपेरेटिवली। तो यहाँ पे वेरिएबल factor को ज़्यादा बढ़ाया गया जबकि आउटपुट उतना नहीं बढ़ रहा है, इस कारण से इसको क्या बोलते हैं, डिमिनिशिंग return to factor बोला जाता है। यहाँ से यहाँ तक हमने देखा कि लेबर को 10 से 20 कितना बढ़ाया गया, सिर्फ 10 से बढ़ाया गया लेबर को। यहाँ से हमने 20 से 40 कर दिया, यानी कितना बढ़ा दिया, 20 से बढ़ा दिया। यहाँ पे लेबर को हमने टेन, अ, 40 से लेकर के 70 यानी कितना बढ़ाया है, 30 बढ़ाया है। तो यानी कि बढ़ने का जो रेट है वो क्या इंक्रीजिंग है, यानी वेरिएबल factor के बढ़ने की रेट ज़्यादा है 10, 20 और 30, जबकि हमारे पास आउटपुट देखो 100, 100, 100 का ये जो बढ़ा है। तो यहाँ से हम क्लैरिफाई कर सकते हैं कि जो वेरिएबल factor है जो उसके बढ़ने का जो रेट है वो ज़्यादा है किससे कंपेरेटिवली, आउटपुट के कंपेरेटिवली। इस कारण से इसको क्या बोला जाता है, return, diminishing return to factor बोला जाता है। अब बुकिश एक्सप्लेनेशन में इसको समझते हैं हम। डायग्राम को पहले नंबर करते हैं, मान लेते हैं कि ये ओ आर है हमारे पास, ये हमारे पास ई ले लेते हैं। फिर नेक्स्ट हमारे पास ई के बाद इसको मार्क करने के लिए, हमें आइडेंटिफाई करने के लिए पॉइंट का नाम देते हैं एफ, फिर ले लेते हैं जी, फिर ले लेते हैं इसको एच। तो जो हमने बच्चों ये पॉइंट को मैच करके बनाया ये हमारा कहलाता है एक्सपेंशन पाथ। ये जब हमने पॉइंट्स को मर्ज करके बनाया ये कहलाता है हमारा एक्सपेंशन पाथ। जब हमने ये सभी पॉइंट्स को क्या कर दिया, यहाँ पे मर्ज कर दिया, तो ये एक्सपेंशन पाथ कहलाता है ओ पी। यहाँ पे ये आर, आर से लेकर के पी तक क्या है, ये हमारा एक्सपेंशन पाथ है। यहाँ पे हमने नाम दे दिया पी, तो ये आर से पी तक क्या है, ये एक्सपेंशन पाथ कहलाता है। अब इसकी बुक में एक्सप्लेनेशन पढ़ते हैं कि बुकिश लैंग्वेज क्या कहती है, डिमिनिशिंग रिटर्न टू factor का मतलब क्या होता है। तो यहाँ पे बुक कहती है, कहते हैं कि यहाँ पे हमने देखा कि जो ई एफ है वो लेस देन है एफ जी और जी एस है, यानी कि जो हमारे पास ये गैप आया है, जो फर्स्ट गैप आया है ई से एफ वो कम है, यानी कि ई से एफ का जो गैप है वो कम है किससे, यहाँ से यहाँ तक, यानी कि एफ और जी से। फिर एफ जी का गैप कम है किससे, जी और एच से, जी और एच से। तो ये हमारे पास क्या है, इसकी स्टेटमेंट टाइप बन गया ये।
तो कहते हैं कि इसको एक्सप्लेनेशन समझते हैं, तो अब क्या कहना चाह रहा है इसमें, कहते हैं इसका मतलब ये है कि जो हंड्रेड यूनिट इंक्रीज की गई आउटपुट की, तो वो obtain only by employing successive greater increment of labour, यानी कि हमने ज़्यादा लेबर को बढ़ाने के कारण ही अपने आउटपुट को जो बढ़ा पाए हैं। कहते हैं ई से एफ के बीच में हमने हंड्रेड यूनिट को जब आउटपुट को प्रोड्यूस किया है तो हमने एडिशन टेन यूनिट को लगाया, फिर हमने ट्वेंटी यूनिट को लगाया, तो जिससे हमें पता चलता है कि जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी लेबर क्या हो रही है, डिमिनिश हो रही है जब आउटपुट को जो बढ़ाया जा रहा है। यहाँ पे हमने देखा कि पहले तो हमने कितने एडिशनल लेबर को लगाया, सिर्फ टेन को, फिर ट्वेंटी लगानी पड़ी, फिर थर्टी लगानी पड़ी। तो यहाँ से दिखने के भी, दिखने से समझा रहा है कि ये यूनिट ऑफ लेबर है जो क्यों बढ़ानी पड़ रही है, क्योंकि यहाँ पे जो मार्जिनल प्रोडक्टिविटी ऑफ लेबर है वो क्या हो रही है, कम हो रही है जैसे जैसे हमने आउटपुट को एक्सपेंड किया है। इस कारण से यहाँ पे जो ला लागू होता है वो कौन सा है, diminishing return to a factor लागू होता है। लास्ट जो कंसेप्ट हमारे पास बनता है constant return to a factor. Constant returns to factor कहते हैं कि जब आउटपुट को बढ़ाने के लिए वेरिएबल factor को बढ़ाया गया तो वेरिएबल factor के जो बढ़ने की रेट है वो क्या है, कांस्टेंट है। कहते हैं constant return to factor occurs when increasing application of variable factor increase total output only at a constant rate. यानी कि हमने इंक्रीज करना टोटल आउटपुट को, तो हमारे पास जो इंक्रीज आ रहा है वेरिएबल factor के अंदर तो वो किस रेट से आ रहा है, कांस्टेंट रेट से आ रहा है। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं, इसका example ले लेते हैं। अब हम example ले लेते हैं, हमारे पास फिक्स factor के लिए कैपिटल ले लेते हैं और वेरिएबल factor के लिए ले लेते हैं हम लेबर को और लेते हैं हम आउटपुट को। तो यहाँ पे हमने कैपिटल, फिक्स्ड factor और कांस्टेंट ले लेना है। ले लेते हैं example के लिए कि दस लेबर हमने ली है, दस के ऊपर जो प्रोडक्शन हुआ है वो हंड्रेड यूनिट का हो गया है। लेबर को बढ़ाया, दस से बढ़ा के बीस कर दी गई है तो आउटपुट टू हंड्रेड से हो चुका है। बीस से तीस लेबर की तो यहाँ पे तीन सौ हो चुके हैं, तीस से बढ़ा के चालीस कर दी तो यहाँ पे आउटपुट क्या है चालीस। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो लेबर के बढ़ने का रेट क्या है वो कांस्टेंट है, दस से बीस दस का चेंज, बीस से तीस दस का चेंज, तीस से चालीस दस का चेंज। तो यहाँ पे जो वेरिएबल factor के बढ़ने का जो रेट है वो क्या है, कांस्टेंट रेट है, तो इसको बोलते हैं constant return to a factor. तो यहाँ पे इसको डायग्राम की हेल्प से अगर हम समझें, डायग्राम ड्रॉ करते हैं इसका। यहाँ पे हम ले लेते हैं ओ वाई एक्सिस को, यहाँ पे हम ले लेते हैं ओ एक्स एक्सिस को, ओ एक्स एक्सिस को ले लेते हैं। जो हमें एक्स एक्सिस पे लेबर लेनी है वो चालीस तक चाहिए, तो हम ले लेते हैं बीस, दस, बीस, तीस और यहाँ पे चालीस तक ले लेते हैं। तो ये हमारे पास ओ एक्स एक्सिस है जहाँ पे हमने लिया है लेबर को, लेबर यानी कि वेरिएबल factor को। तो यहाँ पे दस, बीस, तीस और चालीस। यहाँ पे हम ओ वाई एक्सिस को लेके चलते हैं, यहाँ पे ले लेते हैं फिक्स्ड factor यानी कि कैपिटल को ले लेते हैं। कैपिटल मान लेते हैं कि यहाँ पे वन का जो डिनोट करती है। तो फर्स्ट कॉम्बिनेशन जो हमने ड्रॉ करना है एक कैपिटल के ऊपर दस लेबर, तो हमने देखा कि एक कैपिटल के ऊपर दस लेबर, तो दस लेबर और एक कैपिटल को हम ड्रॉ करते हैं यहाँ पे कॉम्बिनेशन जो फर्स्ट बनता है।
तो यहाँ पे हमारे पास फर्स्ट कॉम्बिनेशन बन गया जहाँ पे हमने एक कैपिटल और दस लेबर को लिया। तो जब हमने isoquant curve को ड्रॉ किया तो यहाँ पे हम isoquant curve को ड्रॉ करते हैं तो ये रिप्रेजेंट करता है कि आउटपुट कितना किया गया हंड्रेड यूनिट का। फिर हमने ऐसे बीस यूनिट ऑफ लेबर को बढ़ाया तो हमारे पास हमारे पास बीस पे हमारे बनता है प्रोडक्शन। यहाँ पे एक कैपिटल और बीस लेबर को बढ़ा करके तो यहाँ पे हमारा isoquant curve डिनोट करता है कितनी यूनिट को, दो सौ यूनिट की कितना प्रोडक्शन किया गया दो सौ यूनिट का। फिर ऐसे लेबर को बढ़ा दिया गया और आउटपुट को बढ़ाने के लिए तो हमने तीस लेबर कर दी है। तो यहाँ पे हमने देखा एक कैपिटल और तीस लेबर तो यहाँ पे ज्वाइंट किया गया। तीसरा हमारे पास isoquant curve है जो इस तरीके से आ जाएगा। तो ये isoquant curve तीसरा डिनोट करता है कितने यूनिट को प्रोड्यूस किया गया तीन सौ यूनिट को। फिर ऐसे ही जब यूनिट ऑफ लेबर को बढ़ा के चालीस कर दिया गया तो चालीस लेबर हमने यहाँ पे ले लिया है और यहाँ पे हमारे पास कैपिटल कॉन्स्टेंट रहेगी। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो आउटपुट किया गया वो कितनी यूनिट का किया गया, isoquant curve रिप्रेजेंट करता है फोर हंड्रेड यूनिट का। तो जब हमने सभी पॉइंट को मैच कर देना तो हमारे पास इस तरीके से सभी पॉइंट्स को मैच करके क्या आ जाएगा, एक्सपेंशन पाथ आ जाएगा। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इनके बीच में जो गैप है कितना है वो कांस्टेंट है। तो हमने देखा कि लेबर कितने से बढ़ाएगी, दस से बीस लेबर यानी कि दस, बीस से तीस, दस, तीस से चालीस, बीस, दस। तो यहाँ पे जो लेबर की रेट है कांस्टेंट रेट है बढ़ने की, तो इसको कारण से इसको क्या बोलते हैं, constant rate of return, constant return to factor बोलते हैं। तो यहाँ पे अगर हम इसको नाम देते हैं, मान लेते हैं example के लिए ओ से आर तक, यहाँ पे लेते हैं ई एफ जी और ये एच ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम देखते हैं कि जो ई एफ है वो इक्वल है, यहाँ पे हमने इसको नाम दे दिया ई एफ जी एच। यहाँ पे देखते हैं कि ई एफ है जो इक्वल आ रहा है किसके, एफ और जी के, और ऐसे ही एफ जी किसके इक्वल आ रहा है, जी और एच के। तो यहाँ पे क्या इनके बीच में constant return to a factor का जो रिलेशन शो करता है। इस तरीके से बच्चों ये हमारे पास कंसेप्ट बनता था isoquant curve को आज हमने समझाया है किसकी कंसेप्ट में, return to a factory concept में। I hope बच्चों कि आपको ये क्लियर होगा अगर टॉपिक। ऐसी ही रेगुलर वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल commerce proficiency को subscribe, like और शेयर करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं न्यू वीडियोस अपलोड करूं सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास जाए, आप वीडियोस को सबसे पहले देखो और आपकी स्टडी बूस्टअप हो।